युवा प्रगती संग के तात्वधान में संचालेत वाई पेस पबलिक स्कोल शिफ सागर में बच्चों के पारा आठ एवं क्राफ्ट के द्वारा विग्यान परदेशनी का आयूजन किया गया इस मौके पर मुख्यातिती के रूप में नावाडीर पोर मुख्याक कुमुद देवी जबकि विशिश टातिती पंचाय समिती सदस्या देवन्ती देवी भी मौजूद रही विग्यान परदेशनी के दौरान बच्चों ने अपने अपनी कलाकारी से सब का मन मुह लिया बच्चों ने परदेशनी के दौरान अपनी कलाकारी से शहरी प्रदूशन, न्यूक्लियर पावर ओफ प्लांट, अग्रिकल्चर लैंड, सोलर एरिगेशन, वायू प्रदूशन, डिजनी लैंड, एवं हाउस, पार्क, एंड, वाटर, रिसाइकल, हॉस्पिटल, एंड, वायू और भूमी प्रदूशन, हमारा गाउं, जौला मुखी, पहार और मंडल, मशीन, कश्मीर की मनमुहक वादिया, सहिता ने मनमुहक परदेशनी को दिखाया, इर्जुरान विद्याले के प्राचार बसंद कुमार शर्मा ने कहा कि बच्चों में कितावे ग्यान के रचनापमक क्रियाओं की भी जानकारी होनी चाहिए, हम बले ही किताबों में सब कुछ पढ़नें, लेकिन हमें सिर्फ किताबों के भरों से सिक्षा के कड़ी को पूरा नहीं कर सकते, मैं डॉक्टर दिलीक महता ने कहा कि रचनापमक और कलापमक क्रियाओं बच्चों के मस श्वनी कुमारी विद्यार्तियो मिनितीश, वेश, साधना, अंजली, मोनिका, प्रियंका, श्वनी कुमारी, प्रियारानी, अरनग, सोनु, कृष्णा, ओंपांडे, शैलेश, प्यूश, रिया, सोनम, सुनाक्षी, शाक्षी, प्रतिभा, आंसु, जिविका, चान्नी, रि घसीराय, रोश्णी, सृष्टी, अम्रता, शिवराम, अंश, विरार्ट, विराज, विश्वाल, अभे, विक्रम, प्यूश, आदर्श, सिधार्थ, शिवननदन, श्रियानशी, नितेश, सनी, राच्ष, कुमार, शिवननदन, अंश, प्रियांशू, सुनाक्षी, सुप्र यार रूही, गायतरी, रादिकार, रोशन, सुभांशु, प्रित्वियादी मौजूद थे। बिज्ञान पर्दसनी का आयोजन किया गया, जिसमें बच्चों ने अपने उत्कृष्ट पर्दसन किया, बच्चों ने डिजनी लेंड, वायो पर्दुषन, एगरिकल्चर फार्म, नुकुरियर प्रोर्र फार्म, तमाम चीजों को पर्दस्थित किया गया, और बच्चों मैं एक से एक अपने कलाखों परदस्थित किया है, मैं इन तमाम बच्चों को उनकी उजल भविस्की कामना करता हूँ, मैं विद्याले प्रबंदन, वायपेस प्रब्लिक स्कूल, निदेशक सहाब परचायर के माध्यम से याज कहता हूँ कि हमाई तमाम अभिभावक जो ह करते हैं, और बच्चों को हम ऐसा ततपर रखते हैं, और मुझे इस कारी के लिए काफी खुसी होती हैं, क्योंकि अभिद्याले संचनल होता है, और तमाम बच्चों का अथतक प्रयास पर अधारित हैं, तमाम अभिभावक का हम लोगों पर जो विश्वास भरोसार स्रे द सदा उनका भारी रहोंगा.